हाई एब्रियोन मैं सेश्मित आपका स्वागत करती हूँ पैशनेट होम में आज कर बहुत सारे फेस्टिबल चल रहे हैं और इस फेस्टिब सीजन में हम सब अपने घर को डेकोरेट करने बहुत जादा पसंद करते हैं इसलिए हम लोग डेकोरेट के प्रॉड़क्त पर्चिस करते हैं इसलिए आज मैं आपके साथ एक छोटा सा होम डेकर हॉल वीडियो शेयर कर रहे हूँ आज होप आप सब लोगों को पसंद आएगा तो शुरू करते हैं आज के वीडियो को मेरा First Product लिए Beautiful Garner प्रर्चेस किया है ये बहुत ही Beautiful है । और Banana Leaves Maybe ये पूरा लीफ क के छे P daí, इसलिए बहुत Beautiful लग रहा है और बहुत Smooth, भी है propre Voll smells my sand इसका और इसमें तीन शेड्स थे मैंने रोज गूल्ड कलर का पच्चिस किया है और दो शेड्स भी हैं आपको जो भी कलर पसंद आप पच्चिस कर सकते हैं तीनों ही सेड्स काफी अच्छे हैं और दिखने में ये काफी खुबसरत लग रहा है आप इसको डाइनिंग टेबल जो है वो एन्हांस कर देगा आपका रूम का और आप इस आज जटी भी यूज कर सकते हैं नहीं तो इसके ऊपर कोई भी छोटी मूटी चीज़ें आप डेकोरेट कर सकते हैं ज्यादा नहीं करेगे तो इसको जो लूप ये वो खराब हो जाएगा आप कम चीज़े इसको उ मैंने यह industrial plant purchase किया है यह बहुत अच्छा plant है लक्शिक से बनी हुई है और यह एक money plant है और इसकी प्वरेट बहुत अच्छी है दिखने में काफी real लग रहा है और बहुत है इसका अच्छा है 75 cm के height है और दिखने में काफी real लग रहा है और इसमें 18 branches है और 18 leaves है इस पैठे मैं आपको खोल के दिखाती हूँ यह देखी इतना ब्यूर्फुल लग रहा है और इसमें डार्क कलर ग्रीन कलर है और कुछ लाइट कलर के हैं दो डिफरेंट कलर के ग्रीन दिएगे हैं ताकि आप इसको मिक्स मैच करके लगाएंगे तो यह काफी सुन्दर लगेगा और रियल भी लगेगा और यह ब्रांचेज जो हैं यह भी बहुत ही ज्यादा रियल लग रहे हैं और बहुत दूर्फुल प्लांट है आप जाहें तो इसको पचेस कर सकते हैं जहां पर भी सनलाइट आपका नहीं गिर रहा है और बहुत दूर्फुल प्लांट रख सकते हैं ताकि बहुत खुबसुरत भी दीखे और लाइट ना गिरने की वज़े से आपका जो रियल प्लांट है वो खराब भी ना हो और अगर आप रियल प्लांट को मैनेज नहीं कर पारें तो इस तरह का अर्टिफिशल प्लांट एक जरूर खरीदना चाहिए अपने घर को डेकोरेट करने के लिए नेक्ष्ट मैंने यह लोटस वल हंगिं पचिस किया है मैं इसको कोल के आपको दिखाते हूँ इस तरह के पैकेड में मुझे रिसीब हुआ है और ये एक टेल का सेट है ये चारो तरफ इससे ही सब डेकोरेट कर रहे हैं घर को मैंने सुचा मैं भी पच्छिस कर लेती हूं डेकोरेट करने लिए इस दिवाली तो देख लेते हैं इसकी क्वारडी कैसी है ये देखिए इस तरह की है ये वाल हैंगी और ये पिंक कलर की है और इसके उपर गोल्डन कलर का जो आउटर लाइन किया गया है और उसके उपर मोती लगे हुएं हैं और golden color के bits भी लगे हुए है और एक tassel भी लगी हुई है और hang करने के लिए इस तरह का एक ring दिया गया है आप कहीं पर भी hang कर सकते हैं कहीं पर भी आप इसको hang कर सकते हैं बहुत ऑच्छा है और विल्बिट का जो कपड़ा लगा हुआ है बीच में बहुत beautiful है और बहुत सुन्दर लग रहा है आप इस दिवाली दिवाली हो गनेश चत्रकी हो कहीं पर भी आप इसको हैंग कर सकते हैं आप background decoration में भी use कर सकते हैं अपने मंदिर में भी इसको permanently हैंग करके decorate कर सकते हैं कही पर भी इसको use कर सकते हैं festive season में बहुत ही beautiful है और काफी reasonable prices 10 कर सेट मुझे मिला है आप चाहें तो इसको purchase करके अपने घर को decorate कर सकते हैं last में मैंने ये cushion cover purchase किया है ये फाइकर सेट में ये cushion cover purchase किया है बहुत सुन्दर है ये polyester material की है और इसमें digital print किये गया है green के जो दो-तिन shade green और blue के दो-तिन shade में इसके उपर geometric pattern से print किया गया है हर pattern बहुत ही अच्छा है और unique है और अलग भी है ताकि आपके sofa के उपर आप डालने से काफी पुसूरत लगेगा देखिए इसके quality भी काफी अच्छी है बहुत स्मूथ है इसकी जो zip है ये भी बहुत ही अच्छा है देखिए बहुत स्मूथ है बहुत अच्छी है daily use आप इसको कर सकते हैं बहुत बढ़िया है और आप इसको machine wash भी कर सकते हैं कोई problem नहीं है मैंने पहले भी इस तरह के question cover purchase किये हैं कुछ problem नहीं हुआ है और price care coding ये काफी अच्छा है अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो अच्छी लग रहे है तो please मेरे चनल को like and subscribe करना ना भूलिएगा और bell icon को भी hit कर दीजीगा notification के लिए thank you so much bye